हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel best of education में। तो आज हम इस वीडियो में क्लास एट क्लास के क-, हिंदी का पेपर होगा आप लोग को सात तारीख को, जिसमें से आप लोग को ये प्रश्न बताने जा रहे हैं। इसमें से चलिए हम देखते हैं क्वेश्चन। लिखा गया है पहला क्वेश्चन कि दिए गए विकल्पों में सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाइए। तो यहाँ दिया हुआ है कि विक्रमशिला किस विधा की रचना है, तो ऑप्शन एक दो तीन चार दिया है, जिसमें से टिक लगा हुआ है आप लोग को निबंध पे, ये राइट आंसर है इसका। इसमें आप लोग को सभी के सभी ऊपर टिक लगा हुआ है आंसर में। चलिए अगला प्रश्न दिया हुआ है कि सानिध्य का अर्थ हो, क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है निकट। क्या अर्थ होता है? निकट होता है। चलिए अगला प्रश्न है कि निरुत्तर का विच्छेद करें, तो निरु का विच्छेद होता है नि प्लस उत्तर। अगला प्रश्न है कि पंचवटी कौन सा समास है? पंचवटी कौन सा समास है? द्विगु समास है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि ईर्ष्या की बे-, बड़ी बेटी का नाम क्या है? तो निंदा है, इसका नाम है निंदा। अगला प्रश्न है कि खाली स्थानों को उपयुक्त शब्दों से भरिए। जो आप लोग को इधर दिया हुआ है इन शब्दों में से आपको सही शब्द भरना है। तो लिखा है कि जिंदगी को मेरी परवाने की सूरत या रब हो गई, तो इसमें से परवाने भर दिया गया है। सतगुरु धारा निर्मला बहे बमय, तो इसका इसमें भरेंगे हम लोग काया। ग नंबर है कि लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता की अवतार, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा वीरता, इसमें से भरेंगे। बड़े ना हुजे गु-, गुनून बिनु विराद, इसका राइट आंसर हो जाएगा बड़ाई पाए, यानी बड़ाई पाए। संध्या को अब दिन जाता ढल, सूरज चलते हैं अस्ताचल, यानी इसमें से सूरज जाने के बाद संध्या का समय हो जाता है। चलो अगला प्रश्न है कि स्तंभ क के शब्दों का मिलान स्तंभ ख में उनके अर्थों के अर्थों से कीजिए। ठीक है, तो देखिए पहला में ठेस दिया है, तो ठेस का लिखा है राइटर होते हैं फणीश्वर नाथ रेणु, ईदगाह का राइटर है प्रेमचंद, पीपल का गोपाल सिंह नेपाली, और बच्चे की दुआ मोहम्मद इकबाल, और बाल गोविंद भगत का जो राइटर है वो है रेखा चित्र, यानी राइटर नहीं ये रेखा चित्र है। ठीक है, इसका राइट आंसर ये मिलान कर दिया गया है सही उत्तर में। चलिए अगला प्रश्न है कि नीचे दिए गए अनुच्छेद को ध्यान से पढ़े और संबंधित प्रश्नों के जवाब अपने शब्दों में देना है। ठीक है, चलिए, यहाँ पे हमारा संधि विच्छेद दिया हुआ है, सॉरी अनुच्छेद दिया हुआ है, यानी गद्यांश। इसमें देखिए लिखा हुआ है कि लोक कथा को समझने के लिए क्या आवश्यक है, तो जलवायु, रहन सहन, खान पान और संस्कृति को समझना जरूरी होता है। अगला है कि पठार किसे कहते हैं, तो जमीन के ऐसे भाग को कहते हैं जो मैदान से ऊंचा और पहाड़ से नीचा होता है। अगला प्रश्न है कि ठीक वैसे ही जैसे बच्चे अपने चित्रों में मनचाहे रंग भर देते हैं, कथन का तात्पर्य क्या है? तो इस कथन का तात्पर्य है कि जिस प्रकार छोटे बच्चे मनचाहे रंग भर देते हैं, उसी प्रकार तिब्बत प्रकृति ने पहाड़, पठार तथा खनिज से मनचाहे रंग भरा है। अगला प्रश्न है कि तिब्बत में लगभग डेढ़ पंद्रह सौ झीलें हैं, इसका क्या कारण है? ये झीलें बनती है पहाड़ों को, पहाड़ों की बर्फ पिघलने से। तिब्बत के पूर्वी भाग का संक्षिप्त परिचय है, तो तिब्बत का पूर्वी भाग ही ऐसा है जहां घने जंगल पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में दीजिए। तो लेखक को बीमार पड़ने की इच्छा क्यों हुई थी? तो लेखक पेढ़ब बनारसी जी कभी बीमार नहीं पड़े थे, शरीर भी स्वस्थ दिखाई पड़ता था, लेकिन उनकी इच्छा थी कि मैं बीमार पड़ूं तो मज़ा आएगा। इनकी वही इच्छा थी मज़ा आने की। विक्रमादित्य के पाठ्यक्रम में क्या क्या शामिल था? तो दान, शील, धैर्य, वीर्य, ध्यान और प्रज्ञा पारमिता के प्रमुख अंग थे, जिनमें पारंगत होना मेरे उद्देश्यों में शामिल था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर सौ शब्दों में दीजिए। तो यह लिखा है, मैंने दो प्रश्न दिए कि बच्चे की दुआ कविता में संसार को बेहतर बनाने की कामना मुखर हुई है, उन कामनाओं को अपने शब्दों में लिखना है। अथवा लिखा है कि खुशबू रचने वाले हाथ किन परिस्थितियों में रह रहे हैं, इस कविता का उद्देश्य बताएं। हमने यहाँ पे लिख दिया हुआ इसका आंसर। यहाँ पे लिखा हुआ है कि इस कविता को लिखने का उद्देश्य है कि समाज के मजदूर वर्ग और अन्य लोगों के बीच घोर विषमता का चित्रण तथा दुनिया भर में अपनी बनाई अगरबत्तियों के माध्यम से सुगंध फैलाने वाले मजदूर वर्ग का घोर गरीबी में गंदगी के बीच जीवन बिताना तथा समाज द्वारा उनकी उपेक्षा की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित करना इस कविता का यही उद्देश्य है। Thank you, धन्यवाद।